नमस्ते सभी Neet एस्पिरेंट्स को। तो बहुत सारे स्टूडेंट को ये प्रॉब्लम होती है limiting reagent और Stoichiometry क्या होता है तो उसको समझने में प्रॉब्लम होती है। तो इस वीडियो में एकदम ईजीएस्ट वे में Stoichiometry और limiting reagent को समझाया गया है एग्जांपल लेके। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए let's start with the.
तो Neet के क्वेश्चन करने के लिए सिर्फ इतना याद रखना है कि किससे कितना जाएगा, मतलब आ, किस रिएक्शन के कौन से रिएजेंट से कितना जाएगा। फॉर एग्जांपल अपन ने एक रिएक्शन ले लिए, four A plus B gives C, तीनों ले लिए। अब इसमें से फॉर एग्जांपल ये अपनी पहले तो रिएक्शन हो गई। अब इसके अंदर हम रिएजेंट्स लेंगे, जैसे सबसे पहले फोर के अंदर भी कुछ ले लेंगे, बी का भी कोई अमाउंट ले लेंगे, उसके बाद फिर उससे बनेगा सी। मान लो अभी दस मोल ले लिए अपन ने, दस मोल बी के ले लिए और फिर दस मोल इधर तो सी का अमाउंट अभी कुछ भी नहीं है, मान लो इनके दस दस ले लिए। तो इसमें से कितना कैसे जाएगा वो सब अभी हम Stoichiometry कैसे क्या चलती है उससे पता चलेगा। अब ये Stoichiometry कोएफिशिएंट फोर है, चार मोल के साथ अब ये Stoichiometry कोएफिशिएंट है। जो भी रिएक्शन के आगे कोएफिशिएंट लगा रहता है वो उनका Stoichiometry कोएफिशिएंट होता है, और जिस रेशो में रहता है उसी रेशो में रिएक्शन चलती है। अब फोर का फोर ए है, मतलब चार ए के मोल रहेंगे, चार मोल अगर ए के होंगे और एक मोल बी के होंगे तो वो रिएक्ट कर जाएगा। मतलब अभी इनको दस दस नहीं लेते अपन, इनको बाद स्टार्टिंग में इसके चार मोल ले लेंगे अपन, ए ए के चार मोल ले लिए, बी का वन मोल ले लेंगे हम, ए के चार मोल ले लिए, बी के भी इनिशियली चार मोल ले लिए। अब ऐसा नहीं कि ए के और बी के दोनों के चार चार लिए तो चारों मिक्स होके सी बना देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। होता क्या है, जो Stoichiometric कोएफिशिएंट है उसके हिसाब से रिएक्शन होती है। चार मोल इसके हैं तो इसके चार मोल यूज अप होंगे और बी के एक मोल से रिएक्ट करेगा तब जाके सी का एक मोल बने, क्योंकि बी का Stoichiometric कोएफिशिएंट वन है तो इसका एक ही मोल रिएक्ट करेगा चार मोल के साथ। तो यहाँ चार मोल थे तो इसके चारों के चारों मोल रिएक्ट कर गए और बी का सिर्फ उसके साथ एक ही मोल रिएक्ट किया है और सी का एक मोल बन गया। तो अभी ये अपन लिख देते हैं कि ए के four minus four, initial four mole थे, रिएक्शन में चार मोल चारों के चारों चले गए, लेकिन फोर के साथ उसका सिर्फ एक मोल गया और सी का भी एक मोल बन गया, तो इसके बच गए, सी का एक मोल बच जाएगा। और उसके बाद जो बच गया वो ए के तो ज़ीरो मोल बच गए क्योंकि ए में से चारों के चारों चले गए, बी का एक मोल बच जाएगा और सी के तो यहाँ पे कितना है, चार में से चार गए तो ये बच गए ज़ीरो मोल और बी के तीन मोल और उधर एक मोल। तो इस हिसाब से रिएक्शन चलती है, ऐसा नहीं सिंपली कि चार चार रिएक्ट करके सी बन जाएंगे, नहीं, इनके Stoichiometric कोएफिशिएंट है उस रेशो में इनका रिएक्शन होता है। इसके चार मोल गए, उसका एक ही मोल गया और फिर सी का भी एक ही मोल बना है।
तो इतना क्लियर है। और इसको Stoichiometry किन को बोलते हैं वो भी समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा कलर चेंज कर रहा हूँ मैं, ठीक है, इस पर क्लियरली ये चल जाएगा। तो अब तीन चीज़ों में अपन देखते हैं Stoichiometry को। या तो चार मोल, जैसे मैंने बोला कि चार मोल इसके साथ, अगर इसके चार मोल होंगे तो इसके एक ही मोल के साथ रिएक्ट करेंगे और एक मोल ये बनाएगा। जैसे चार में से चार गए, इधर इसका एक गया और इधर एक मिला, तो सिर्फ मोल नहीं, मोल, मॉलिक्यूल और वॉल्यूम। यहाँ चार मॉलिक्यूल इसके चार मॉलिक्यूल के साथ रिएक्ट करेंगे, ऐसा भी बोल सकते हैं। वॉल्यूम भी बोल सकते हैं। मान लो इसका चार लीटर था तो इसका सिर्फ, और इसके भी चार लीटर है तो रिएक्ट सिर्फ चार लीटर एक लीटर से करेगा। तो इन तीन चीज़ के इसमें देख अपन कंपेयर करते हैं। लेकिन अगर ग्राम हुआ, बाई चांस यहाँ चार ग्राम दे दिया, तो पहले मोल निकालेंगे, ग्राम से मोल बनाएंगे, इसका मोलिकुलर वेट से डिवाइड करेंगे तो मोल्स निकलेगा, तो ग्राम से मोल बनाएंगे और फिर उसके टर्म्स में अपन रिएक्शन को देखेंगे। तो सिर्फ मोल, मॉलिक्यूलर वॉल्यूम के टर्म्स में देखा जाता है। ग्राम अगर आ गया तो ग्राम को पहले मोल में कन्वर्ट करेंगे। अब यहाँ पे दूसरा एग्जाम्पल वापस लेंगे अपन। दूसरे एग्जाम्पल में यहाँ ये एग्जाम्पल, इसमें भी four A plus B gives C ले लेते हैं, चार A plus B gives C, ये सी। अब इसके अंदर वाइट से लिख देते हैं limiting reagent. Limiting reagent की भी बात कर लेंगे। Limiting reagent चलो बाद में इसको देख लेंगे, अभी इसकी लास्ट में अपन limiting reagent. तो पहले एग्जांपल में अपन ने ले लिया था, पहले हमने सिर्फ चार चार मोल दोनों के लिए थे। अब एग्जांपल में अपन ले लेते हैं four A plus B gives C हो रहा है, तो यहाँ दोनों के अपन दस दस मोल ले लेते हैं। इनिशियली इसके भी दस, इसके इनिशियल मोल्स इसके भी दस ले लेते हैं और इसके इनिशियल मोल्स ज़ीरो। अब यहाँ पे यूनिटरी मेथड लगेगा। हमने पहले पढ़ लिया था कि चार मोल इसके, अगर इसके चार मोल होंगे, चार मोल के साथ इसका बी का एक मोल रिएक्ट करेगा, तो इसके दस मोल के साथ बी का कितना रिएक्ट करेगा, तो डायरेक्ट निकाल लेंगे अपन four x is equals to ten, unitary method से किया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो x is equals to two point five, मतलब इसके दस मोल के साथ इस, ये सिर्फ दो पॉइंट पाँच रिएक्ट करेगा, तो इसके दस मोल के साथ, तो ये तो दस माइनस दस पूरा ही जाएगा, दस में से दस, और इसमें दस में से दस माइनस टू पॉइंट फाइव, इधर बन जाएगा बी, इसका Stoichiometry कोएफिशिएंट वन है, चार के साथ एक मोल, तो दस के साथ इतना, और ये चार मोल से बनता था उसका एक मोल सी का, तो दस मोल से कितना बनेगा, चार के साथ इसका भी टू पॉइंट फाइव, तो इधर भी टू पॉइंट फाइव बन जाएगा, तो इधर बच जाएगा ज़ीरो, इधर सेवन पॉइंट फाइव, इधर बच जाएगा, इधर बन जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो ये इसके रेशो में अगर ये दस होगा तो टू पॉइंट फाइव हो गया, अगर ये सौ होता तो ये पच्चीस हो जाता और इधर भी पच्चीस बनता। ऐसे इसको मल्टीप्लाई कर दो, चार के साथ एक मोल तो दस के साथ भले कितना भी हो, सोलह के साथ कितना हो जाता, चार मोल हो जाता। फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी तो बीस मोल इसके होते तो इसके कितने हो जाते, फाइव मोल्स हो जाते। ट्वेंटी के साथ इसका फाइव, क्योंकि इसके वन फोर्थ ये रिएक्ट कर रहा था, इस टाइप से इसको देखना है। और जो रिएक्शन के अंदर ख़त्म हो जाए उसको limiting reagent बोलते हैं। अब ये दस मोल था, ये ख़त्म हो गया रिएक्शन के अंदर, तो इसी को limiting reagent बोलते हैं। मतलब बी भले कितना भी हो, ये अगर लिमिटिंग हुआ, इसके अगर बीस मोल भी होते तो भी कितना रिएक्ट करता, रिएक्ट करता टू पॉइंट फाइव ही, रिएक्ट इसका सिर्फ बी का सिर्फ टू पॉइंट फाइव ही करता, भले ही मोल्स कितने भी हो। तो ये देखना रहता है limiting reagent. तो यहाँ पे फोर अपना क्या हो जाएगा, फोर ये सॉरी ए जो अपना ये है ये हो जाएगा limiting reagent जो ख़त्म हो गया। Limiting reagent ही रिएक्शन को ज़्यादा डिटरमाइन करता है, क्योंकि अगर ये कम रहेगा, ये ख़त्म हो जाए, इसको भले सौ मोल भी ले लेते तो भी टू पॉइंट फाइव मोल ही रिएक्ट करता, क्योंकि limiting reagent ए है। तो ये limiting reagent हो गया। Stoichiometry के हिसाब से कैसे रिएक्शन चलती है वो हमने पढ़ लिया। तो अगर पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब बिल्कुल कर दीजिए। जो जो भी Neet की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको शेयर कर दीजिए। Thank you.